अपनी विशस को मैनिफेस्ट करने के लिए ये महीना सबसे पावन है पावन चब्द का इस्तमाल क्यों कर रही हो मैं यहाँ पे इसलिए क्योंकि ये महीना है कार्तिक का हिंदी महीनी से अगर हम देखें तो पूर्णिमा के बाद जो तिथिया शुरू होती है अगले करें अपने लिए कुछ पॉजिटिव सोचें यह सारी चीज़ें आपकी कम्प्लीट लाइफ को हो सकते हैं एकदम से मराकल्स हो सकते हैं आपके लाइफ में काफी ब्लेस्ट है अभी क्योंकि ये कार्तिक का महीना पूर्णिमा से शुरू हो गया है एक दिन आज निकली कोशिश करें कि ब्रहमूरत में सुबा इटलीस चार बजे उठें चार से साड़े पांच छे बजे का टाइम आपका ब्रहमूरत करेता है आप उस टाइम पे उठें नहाध हो करके सबसे पहले ओम नमो भगवते वासु देवाय का जाब करें इससे भी जादा पाफुल अग है वो शादी हो आपका करियर हो जॉब हो पढ़ाई हो कोई भी चीज विश्ण सहस्रणाम करिए क्या होता है विश्ण सहस्रणाम करने से प्लैनेटरी वाइप्स पॉजिटिव होते हैं ब्लेसिंग जाती है लाइफ में आप लोगों के लिए चीजे होनी शुरू हो जाती ह विश्ण सहस्रणाम चाहें तो अभी डेली रोज सुभा उठकर के आप करो अभी ये एक महीना जो है वैसे भी ये काफी डिवाइन मंथ है काफी सारे प्रेयर्स पूजा रिचुवल्स और फिर साथ में दिवाली सबसे बड़ी चीज तो पूरे हाई वाइप का महीना है का बंगा जल डालके नाहों ओके नहाने के बाद आप बैठें अपने पूजा स्थान पर हो सके तो बैठें नहीं तो आराम से कहीं पर भी चान्ती में बैठें वहाँ पर आप ओम नमो भगवते वासु देवाई के बाद विश्ण सहस्रणाम करें इसके बाद अपनी विंति प्राथना करें अपनी विश्ण के लिए जो लोग सुबा स्क्रप्टिंग करना चाते हैं कोई टेकनीक करना चाते हो बहुत सारे मल्टिपल टेकनीक से ठीक है अभी इन इस पूरे जितना भी यह महीना चल रहा है इसमें अगर आप चाहें तो 369 की टेकनीक कर यह पहले आपको लिकन के सोना है ठीक है वहां चीज में को बहुत अच्छा से पता होगा अपनी विश्ण को हम कैसे प्रेजेंट अंस पे लिखते हैं आप चाहें तो आएम शोर लगा के भी अपनी विश्ण को लिखना शुरू कर सकते हैं 369 की टेक्निक अप्लाई करना शुरू कीजिए best है अभी फिलहाल के लिए, कार्तिक का महीना है, तुलसी बहुत important है अभी, religious है, साथ में तुलसी के साथ माननेता है यह है कि कार्तिक के महीने में जब सुबह सुबह उठके नहाध हो करके, आप तुलसी में जल देते हो, दीप जो अपने शादी के लिए वेट कर रहे हैं, फिर चाहे वो आपके desired specific person हो, या फिर आप soulmate manifest करना चाहरे हो, उनके लिए शादी के द्वार खुल जाते हैं, तुलसी मा से की गई प्रातना सीधा विश्नु भगवान तक जाती है, और कहते हैं कि विश्नु भगवान कभी भी दुलसी मा को मना नहीं करते, तो यह सारी मान्यताय हैं, और इसी विश्वास के बल पे आप अपनी पूजा पाट, अपनी चीजों को करेंगे, और बाकी ईश्वर पे छोड़ देंगे, कि जो भी होगा आपके लिए best होगा, self love high रखिए, पूरा महीना अच्छा है, मैंने आप emotional sponge तो नहीं बन गए हैं दूसरों के लिए, कई बारी होता है, कि आप दूसरों का दुख सुनते हो, ठीक है, सुन करके इतने दुखी हो जाते हो, कि अभी सारा दिन उसी के दुख में आप रम गए हो, रो रह हो उनके लिए, और वही चीज आप vibrate करना शुरू कर देत हो, कभी भी आप किसी के साथ भी हो, और ये तो चलो दूसरों की दुख की बात है, कई बारी हम अपने घर में ही अपने ही लोगों के उनके emotional habits से भी effect हो जाते हैं, बहुत जादा और खुद को disturb कर लेते हैं, तो अपने आपको हम कैसे protected रखें, कैसे safe रखें, किस तरह से संपर्क में आते हैं, किसी का दुख़ा सुन रहे हैं, या फिर कुछ लोग ऐसे हैं, जो बड़े toxic हैं आपके family में, और उनके emotions या उनकी behavior आपको affect कर रहा है, उस time पे आप सबसे पहले उस जगह से थोड़े दिर के लिए हटने की कोशिश करिए, जिनके संपर्क में हैं, अ कि आपका subconscious कभी भी सामने वालों की किसी भी negative feeling को absorb नहीं करें, ठीक है, किसी भी कोई भी चीज absorb करती है, जब वो, अगर मानलो sponge ही है, मैंने emotional sponge की बात करी, कि आप वो तो नहीं हो, now sponge कब absorb करेगा, जब वो बिकुल dry होगा, तब ही तो उसमें absorption की शक्ती बढ़ेगी, तो जि ऐसे ही आपने अपने आपको पूरा अच्छे से एक तरह से hydrate कर लिया, पानी पी लिया और उसमें affirmation डाल के कि आप positive हो, pure हो, strong हो, this means आपने अपने आपको अब sponge नहीं रहने दिया, आपने अपने आपको hydrated कर लिया, पूरा फिल कर लिया, अब आप किसी चीज को absorb नहीं करो है, अभी कैसे करें, उनको कैसे handle करें, कैसे उनसे हम affect ना हो, उस time पे जब बहुत जादा problems आ रही हैं आप दोनों के बीच में, please किसी divine energy से connect करो, जैसे ही हम किसी higher vibe या higher soul से connect करते हैं, असल में हमें वो strength मिल जाती है, और उनकी protection shield automatically हमारी तरफ आ जाती है, जो हमको और का prayer, कुछ भी नहीं थो, उनकी picture देखके सिर्फ आप request करो कि वो आपको heal करें, आपके साथ रहें, आप देखो कि आपको एकदम से healing मिली है, एकदम से आप सुरक्षा कवच में अपने आपको महसूस करोगे, ठीक है, तो ये करेंगे आप, इसके अलावा और क्या कर सकते है meditation सबसे powerful है, क्योंकि जितना आप जादा रोजाना meditate करोगे, कितनी भी बड़ी से बड़ी problem आजाए, आपको disturb नहीं कर पाएगी, आपके अंदर वो strength आजाती है, कोई भी आपको disturbance create नहीं कर सकता आपके life में फिर, ठीक है, अचा, instantly, अभी सामने, मान लो, कोई चिला रहे है ह बॉल आया और उन्होंने कुछ ऐसा बोल दिया आपको, या सब कुछ अच्छा चल रहा था, स्टिल एक चीज, एक लाइन कुछ ऐसी बोल दी, जिसने अभी सारे दिन आपके मन में बस वही बाते घुम रही हैं, घुम रही हैं, कि उसने मुझे ऐसा बोला, आप तो completely अभी उस बात को absorb करके बैठ गए, में भी हो सकता है कि बोलने वाले का तो कोई intention भी नहीं था, या उसको उस बात से फर्ग भी नहीं पड़ा कि उसने बोला क्या आपको, पर आपके मन में वह बात तो घर कर गई, ठीक है, अब आप क्या करोगे, जिस इनसान ने भी आपको जिस साल बाद ही रखो सिर्फ, सिर्फ ये देखना कि एक साल बाद क्या इस बात की कोई value है, अगर एक साल बाद आपको लगे कि इस बात की कोई value नहीं रह जाएगी एक साल बाद, तो फिर वो बात important नहीं है, उसको वहीं खतम करो, और अगर आपको लगता है कि नहीं ये बात इतनी बड़ी है कि इसकी value तो अभी जिन्दगी भर रहने वाली है, तो फिर आप अपने आपको heal करो, strong करो, ताकि उस बात से आप अपने आपको वहाँ पे इस तरह से proof करो, कि अभी इस बात के लिए आपके पास जवाब होना चाहिए, कई बारी आप जब जवाब दे देते हो, तब होता है कि आपने किसी की चीज़े absorb नहीं की, ठीक है, तो कुछ absorb ना करो, इसके लिए हमेशा ये ज़रूरी नहीं है कि चुपचाप ही सुन लेना है, सह लेना है, और बस बैठ जाना है, तो तब हम कहें कि हाँ, हमने absorb नहीं किया, नहीं, कई बारी इंस्टेंट होता है, कि अगर कुछ आ रही है चीज़े नेगेटिव, आप तुरंग जवाब दे के निकलो, इससे आपका मन हलका हो जाता है, और कुछ नहीं, और आपके अंदर एक satisfaction हाजाती है, कि हाँ, मैंने जवाब दे दिया, ठीक है, सो कभी-कभी जवाब देना ज़रूरी है, बट फिर भी दाइरे में रहके, लडाई में convert ना हूँ, ओके, सो बोल दो अपनी चीज़ों को, मन में मत रखों, क्योंकि वो मन में रखना, आपको effect करना शुरू करेगा, और आपको परिशान करेगा, एक चीज और, कोशिश करें कि ज़्यादा negativity भरी चीज़ें, या news, या messages, आप लोग ना देखें, या videos ना देखें, उससे भी हम बहुत ज़्यादा एकदम से toxic हो जाते हैं, या फिर बड़ी बार ऐसा होगा, कि हम उसी तरह की चीज़ें अट्राक करनी शुरू कर देते हैं लाइफ में, वैसे ही लोगों को अट्राक करने लगते हैं, जो बहुत disturb करने वाले होते हैं, ये छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान करो, कुछ protection के शब्द भी हम लोगों ने switch words में दिये हुए हैं, अगर ऐसा लग रहा है कि कोई disturbance create हो चुकी है माइन में, किसी ने कुछ बोल दिया है, at least और कुछ नहीं तो कुछ switch words आप लोग चांट कर सकते हो, like काली shield on, मैंने कितनी बार बोला, आप काली shield on chant कर सकते हो, then भारा शर्वा एक दिया है, जो आपके दुश्मनों को खतम करता है, दुश्मन कौन? हमारी खुद का डर ना, अगर हमने किसी की negativity अब्जॉब कर लिया, भी वो negativity मेरे पास है, ये भी तो मेरा दुश्मन है, ठीके तो ये सारी जितनी भी नगारात्मकता हैं, ये खतम हो जाएंगे, जैसे ही divine power से connect करोगे, I hope ये छोटी-छोटी चीज़ें आप लोगों को help करें, negativity से निकलने में, साथ में कोई भी toxic इंसान, या कोई भी ऐसा बाहरी, कोई तत्व, जिसकी वाज़े से आप disturb हो रहे हो, उससे अपने आपको protect करने में, please खुद को protected रखो, safe रखो, self love में high रखो, जिस वक्त कोई सामने से बहुत जादा shout कर रहा है, आप या तो वहाँ से हट जाओ, नहीं हट सकते हो ना, तो सिर्फ एक काम करो, अपने मन में कुछ भी ऐसा कुछ funny सा create करो, and वो ही funny picture आप उस इंसान के चेहरे पे लगा करके देख लो उस टाइम पे, आपको गुसा जो आ रहा होगा, वो गुसा आपकी हसी में तबदील हो जाएगा, आपको वो funny लगेगा और हसी आने लगेगी, okay, जो भी चीज़े हैं उसको बहुत funny वे में लेना शुरू करो, इस तरह की negativity वाली चीज़ों को, ठीक है, ताट्स आल, and yes, कार्तिक के महीने का ध्यान जरूर रखेंगे, आप लोग अपनी अपनी scripting, journaling, सारी ब्रहमूरत में, अभी का ब्रहमूरत सबसे जादा बेस्ट है, यूज करना शुरू करें, and सुबह उठना शुरू करें, that's all, thank you so much, and God bless you all,